Once again good day to all of you. आपने अपनी क्लासेज में स्टार्टिंग में बचपन में पढ़ा होगा कि energy can not be destroyed, it can not be generated. इसको केवल रूपांतरित किया जा सकता है वन फॉर्म से दूसरे फॉर्म के अंदर, बट इसे जनरेट, ये कांस्टेंट है एंटायर यूनिवर्स के अंदर और इसे जनरेट नहीं किया जा सकता है। तो इसी के रिगार्डिंग हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक के साथ आज डील करने के लिए जा रहे हैं और जो टॉपिक है वो है SOLAR ENERGY। ओके, और SOLAR ENERGY का पोटेंशियल जो हमारी कंट्री में है काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि हम ट्रॉपिकल बेल्ट के अंदर आते हैं। इस वजह से इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस ही बहुत ज़्यादा हो जाती है और हम पायोनियर भी हैं बहुत सारे इंटरनेशनल इनिशिएटिव्स के अंदर, like solar alliance and like हमारे और भी काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट है, like one sun one grid, okay, and different types of initiatives India के हैं। एंड गुरुग्राम में आईएसए का हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। क्योंकि हम ट्रॉपिकल बेल्ट में आते हैं, हमारा जो पोटेंशियल है SOLAR ENERGY का बहुत ज़्यादा है। अभी पेरिस क्लाइमेट डील भी चल रही है, हमारे आईएनडीसी भी है जो कि इंटेंडेड हमारे नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस जो हैं उनकी बात है। तो इन सभी को देखते हुए, climatechange को देखते हुए, जीएचजी के इमिशन को देखते हुए, यहाँ पे ये पर्टिकुलर एनर्जी का जो सेक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चूँकि हम, क्योंकि हम ट्रॉपिकल बेल्ट के अंदर आते हैं तो हमारी एनर्जी पोटेंशियल भी काफ़ी ज़्यादा है। बताते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर अराउंड 300 जो दिन होते हैं उसमें सन बिल्कुल आसमान के अंदर दिखता है और वहाँ पे एनर्जी का जनरेशन किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे ध्यान देना होगा हमें कि जो energy generation through solar energy है वो एंटायर डे में नहीं हो सकता है। जब लाइट होती है तभी हो पाता है। तो 300 दिन है, 300 डेज हैं एक्चुअली में, ओके, जहाँ पर कि हम एनर्जी का प्रोडक्शन कर सकते हैं SOLAR ENERGY का इंडिया के अंदर। तो अराउंड मैं बोल सकता हूँ कि पर डे टेन आवर्स के हिसाब से ऑलमोस्ट टेन टू एट आवर्स जो होता है इंटेंसिटी के साथ होती है थोड़ी जो लाइट होती है। तो मैं बता सकता हूँ कि लगभग टू वन डबल से तीन हज़ार मैक्सिमम मैक्स ये जो है एक्चुअली में आवर्स हो सकते हैं जबकि SOLAR ENERGY का प्रोडक्शन किया जा सकता है एक्चुअली में। ओके, सो इससे आपको समझ आ रहा होगा कि काफ़ी ज़्यादा हमारा पोटेंशियल है। यहाँ पे हमारी सन की जो इंटेंसिटी होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है, लाइट की इंटेंसिटी भी, तो काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल इस वजह से हमारा इसके अंदर हो जाता है। बताया जाता है कि अराउंड फाइव हज़ार ट्रिलियन के डब्ल्यू एच किलोवाट घंटा का घंटे का पोटेंशियल है एक्चुअली में इंडिया के अंदर एनर्जी का। ओके, सो इस वजह से हम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये पर्टिकुलर एनर्जी का सेक्शन हो जाता है। ओके, अभी करंट इंस्टॉलेशन की यदि SOLAR ENERGY की बात की जाए, करंट इंस्टॉलेशन, तो मैं इसको कंपेरेटिवली बताऊँ, बताना चाहूँगा आपको कि ओवरऑल इंस्टॉलेशन हम यहाँ पे कंपेरेटिवली देखेंगे, फिर अगेन हम पर कैपिटा देखेंगे, फिर अगेन हम कंपेरेटिवली देखेंगे यूएसए, चाइना वगैरह सबसे कि कितना प्रोडक्शन वहाँ पे है, ओवरऑल इलेक्ट्रिसिटी का इंडिया में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, पर कैपिटा हमारा कंजम्पशन कितना है, इन सब चीज़ों को हम काफ़ी एनालिटिकल वे में देखेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अभी करंटली बताया जाता है कि 48.5 गीगावाट जो है एनर्जी का प्रोडक्शन हमारे यहाँ पे एक्चुअली में इंस्टॉलेशन हो चुका है SOLAR ENERGY का, अकॉर्डिंग टू 30 नवंबर 21 के बिहाफ पे हम ये बोल सकते हैं। एक्चुअली में हमारा जो टारगेट था, जो हमने दिया था 2022 के लिए, वो दिया था हमने, जिससे कि हम काफ़ी पीछे रह चुके हैं हंड्रेड गीगावाट का। इसमें से हमारा टारगेट था कि सिक्सटी गीगावाट जो है, हम जो लैंड पे सरफेस पे जो सोलर होता है उसे अचीव करेंगे और फोर्टी गीगावाट रूफ टॉप सोलर होगा। तो रूफ टॉप सोलर की हालत तो अभी बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही कम इंस्टॉलेशन है, अराउंड बताते हैं कि दो से तीन गीगावाट का ही अब तक पूरा इंस्टॉलेशन हो पाया है। यहाँ पे अगेन मैं बता दूं कि यहाँ पे इंस्टॉलेशन जो होता है उससे जो प्रोडक्शन होता है काफ़ी कम होता है, क्योंकि इंस्टॉलेशन का मतलब होता है, ये जो हंड्रेड गीगावाट का इसका मतलब है कि कोई भी जो भी प्लांट है या फिर लाइक सोलर का जो प्लांट है वो यदि ट्वेंटी फोर आवर्स रन करे और इस तरह से थ्री सिक्सटी फाइव डेज पूरा ये रन करता है तो कितना प्रोडक्शन करेगा, that is known as the actual ये हंड्रेड गीगावाट इसको इंडिकेट करता है इंस्टॉलेशन का मतलब। पर एक्चुअल जो प्रोडक्शन हो पाता है वो काफ़ी कम हो पाता है। तो वैसे मैं बता दूं कि ओवरऑल जितनी भी टाइप की एनर्जी इंडिया के अंदर है उनका एक्चुअल में ओवरऑल जो हमारा इंस्टॉलेशन हो अराउंड अभी three ninety, three ninety, three eighty eight आप बोल सकते हैं गीगावाट है। गीगा में फिर मैं बता दूं, गीगा में मेगा टेन की पावर सिक्स होता है एंड गीगा टेन की पावर नाइन होता है। ओके, तो गीगा टेन की पावर नाइन होता है, आपको इस चीज़ को याद रखना है। तो तीन सौ थ्री नाइनटी, तीन सौ नब्बे गीगावाट का इंस्टॉलेशन है। अब हमें फिर से सोचना होगा इंस्टॉलेशन है मैक्सिमम जो है हम थर्मल से ले रहे हैं, ठीक है। अभी बताया जाता है कि हमारे जो ओवरऑल प्रोडक्शन है उसमें 75% जो अभी भी प्रोडक्शन है वो फॉसिल फ्यूल से आ रहा है, ठीक है, फॉसिल फ्यूल से आ रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा हाई रेशियो है फॉसिल फ्यूल का यहाँ पे। और जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं उनको मतलब कि मैक्सिमम कैपेसिटी में चलाने की कोशिश की जाती है, वो ट्वेंटी फोर आवर्स रन होते हैं, तो उनका जितना इंस्टॉलेशन होता है तो काफ़ी हद तक वो उस इंस्टॉलेशन के तक का प्रोडक्शन करते हैं, कुछ मार्जिन छोड़ के। बट सोलर के साथ ऐसा नहीं है, बिकॉज क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स सन की अवेलेबिलिटी नहीं होती है। तो तीन सौ अट्ठाईस गीगावाट इंस्टॉलेशन है। अब बहुत ही शॉकिंग फिगर्स मैं आपको दूंगा, बहुत इंटरेस्टिंग फिगर्स मैं आपको दूंगा। लाइक चाइना और अमेरिका से यदि हम कंपेयर करते हैं कि वहाँ का इंस्टॉलेशन कितना है, तो you are going to feel like कि कितना बड़ा अंतर है। तीन सौ अट्ठासी गीगावाट इंडिया में बताया जाता है, बाईस सौ two two double zero, almost five times से भी ज़्यादा गीगावाट। ये चाइना का इंस्टॉलेशन है, पता है आपको, ये चाइना का इंस्टॉलेशन है, ये इंडिया का इंस्टॉलेशन है। एंड यदि अमेरिका की बात करें तो one two double zero gigawatt ये अमेरिका का यूएसए का इंस्टॉलेशन है। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि कितना मार्जिनल डिफरेंस है इंस्टॉलेशन के अंदर, तो कंजम्पशन में भी डिफरेंस आने की पूरी पूरी संभावना है, आपको इस चीज़ का अच्छा एहसास हो गया होगा यहीं से, ठीक है। तो ये जो चाइना का इंस्टॉलेशन है, कुछ और कंपेरेटिव फिगर्स मैं बता देता हूँ। आपको पता है कि 137 करोड़ अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 हमारी पॉपुलेशन है। यदि मैं चाइना की पॉपुलेशन की बात करता हूँ तो वो भी 145 के करोड़ के आसपास बताई जाती है। अमेरिका की केवल 32 टू 33 करोड़ पॉपुलेशन है। तो उस बिहाफ पे आप देख सकते हो कि कितना अच्छी कंडीशन में ये लोग हैं और ये भी कितनी अच्छी कंडीशन में एनर्जी इंस्टॉलेशन। ओके, तो फॉसिल फ्यूल कंजम्पशन भी इनका ज़्यादा होगा, नो डाउट, ठीक है। ये लोग हिस्टोरिकल इमिटर्स भी रहे होंगे, नो डाउट। तो अभी हिस्टोरिकल इमिशन जो हुआ है उसके बिहाफ पे जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज है वो बार बार बोलती है जब पेरिस क्लाइमेट डील के अंदर आईएनडीसी की बात होती है, उसके बाद कमिटमेंट्स की बात होती है, अपने आप को मतलब कि अपने आप को कार्बन न्यूट्रल बनाने की जब बात आती है, जितनी भी आईएनडीसी वगैरह कंट्रीब्यूशन की बात आती है तो यही पॉइंट रखा जाता है जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज के द्वारा कि we are not the historical emitters, actually developed countries are the historical emission इन लोगों ने किया है, अपना डेवलपमेंट कर लिया है। आज हम उस फेज के अंदर है जबकि हम अपनी टेक्नोलॉजी, अपनी थर्मल एनर्जी, इन सब चीज़ों के थ्रू जितना भी हमने इंस्टॉलेशन किया है अपनी फ्रीडम के बाद से या फिर जब से हम डेवलपिंग फेज में हैं और डेवलप कर रहे हैं, उसके थ्रू जब आज हमारा डेवलप होने का टाइम है तो आप बोल रहे हैं कि आप फॉसिल फ्यूल को यूज में मत लीजिए, जबकि आप हिस्टोरिकली फॉसिल फ्यूल को यूज में ले चुके हैं और अपने आप को बहुत हाई पे लेके जा चुके हैं, बहुत अपर हैंड पे लेके जा चुके हैं, एडवांस हो चुके हैं। हर किसी के पास अच्छा पर कैपिटा इनकम है, हर किसी का एक अपर हायरार्की का लाइफ स्टाइल है, हर कोई अपर हायरार्की में मूव कर चुका है डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर। आप उनका पर कैपिटा इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन देखने के लिए जाएंगे तो आपको वास्तव में ऐसा फील होगा कि कितना ज़्यादा हाई पर कैपिटा इलेक्ट्रिसिटी, अभी मैं वो भी आपको बता दूंगा पूरा, ठीक है। तो लगातार अभी क्वेश्चन रेज किया जाने लगा है कि हिस्टोरिकल इमिटर्स हम नहीं हैं। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है कि जितनी भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो फंड ट्रांसफर कर नहीं रही है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर नहीं रही है और बोल रही है कि अपने अपने आईएनडीसी लेके आओ, अपने अपने पर कैपिटा, मतलब आप अपना बताओ आप कि कब अपने आप को आप कार्बन न्यूट्रल करने के लिए जा रहे हो, अपनी कमिटमेंट्स आप दो, ठीक है। तो उनसे डेवलपिंग कंट्रीज से, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज से उम्मीद की जाती है कि वो भी ऐसा ही करे जैसे कि डेवलप्ड कंट्रीज कर रही हैं, बट एक्चुअली में दिस इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि वो कंट्रीज उस फेज में है कि वो अभी ट्रांजिशन जोन के अंदर है, वो अभी अभी आगे बढ़ रही हैं, तो ऐसी कंडीशन के अंदर मतलब कि ये वैसे भी ठीक नहीं होता है और फंड ट्रांसफर किया नहीं जा रहा है डेवलप्ड कंट्रीज के द्वारा डेवलपिंग कंट्रीज को, तो थोड़ा वर्ल्ड जो है काफ़ी अलग व्यू रख रहा है इसके ऊपर। तो अब इसके ऊपर हम, मैंने आपको बता दिया कि क्या अमेरिका में इंस्टॉलेशन है, क्या चाइना में इंस्टॉलेशन है, क्या इंडिया के अंदर इंस्टॉलेशन है एक्चुअली में, ओके। अब इसके बाद यदि हम आगे बढ़ें तो मैंने बता दिया आपको कि 2022 का हमारा टारगेट जो था वो 100 का था, जिसमें से अभी तक हमारा जो इंस्टॉलेशन केवल 48 के आसपास हो पाया है। 60 का आपका रूफटॉप आपका लैंड वाला था और 40 का आपका रूफटॉप का हुआ करता था। हालांकि इंडिया के काफ़ी सारे खुद के एक इनिशिएटिव्स है, like one sun one grid. इसमें क्या हो रहा है कि कैसी कोशिश की जा रही है कि वन सन वन ग्रिड मतलब पूरा जितना कि मतलब कि एक्चुअल में ट्रॉपिकल के अंदर जो कंट्रीज आती है सबकी वन ग्रिड मतलब कि ट्रांसमिशन लाइन्स वगैरह बनाई जाए और पूरा एक इंटरकनेक्टेड किया जाए ताकि सोलर एनर्जी को कॉन्स्टेंटली प्रोड्यूस करते हुए कॉन्स्टेंटली यूटिलाइज किया जा सके, क्योंकि कहीं पे इंटेंसिटी कभी ज़्यादा होती है, कहीं पे कम होती है। तो वन सन वन ग्रिड का कंसेप्ट वहाँ से निकल के आया है। वर्ल्ड सोलर बैंक का भी कंसेप्ट है, सभी बैंक कंसेप्ट इसी तरीके से है, क्योंकि एक प्रॉब्लम होती है स्टोरेज वाली। मान लो कि आप इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन भी कर लेते हो तो उसकी स्टोरेज की थोड़ी प्रॉब्लम होती है। यदि आप उसको डायरेक्ट कंज्यूम कर लेते हो तब तो ठीक है, अदरवाइज स्टोरेज की बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से इस वजह से एक्चुअली में इस वजह से एक्चुअली के अंदर ये वाला कंसेप्ट काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर है। ओके, तो one sun one sun one grid and world solar bank. Okay, तो ये मैंने आपको बता दिया। आप कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें बता दूं कि अभी जैसे इंडिया के अंदर काफ़ी इनिशिएटिव दिया जा रहा है SOLAR ENERGY के प्रोडक्शन के लिए, बहुत सारी सब्सिडी दी जाती है इंस्टॉलेशन के टाइम पे भी आपको। ओके, और यदि कोई प्लांट वगैरह लगाने के लिए जाता है तो भी उसको प्रमोट किया जाता है, इंकरेज किया जाता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्कीम भी चल रही है। जैसे कुसुम स्कीम की बात कर ले तो चलो वो स्मॉल लेवल पे है, बड़े लेवल पे भी इंसेंटिव्स देने के लिए बहुत सारी स्कीम्स लगाई जा रही है, लाइक कि यदि आपको इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन प्रोडक्शन करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी का तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी को पहले परचेज किया जाएगा। पावर जो हाँ, मतलब आपकी है, आप यदि अपने खेत के अंदर इंस्टॉलेशन करवाते हो, एक enough amount of the power का प्रोडक्शन करते हो तो आप सेल भी कर सकते हो उस इलेक्ट्रिकल बोर्ड को वहाँ पे।
उसके लिए आप नेट मीटरिंग वाला कंसेप्ट लेके आए हैं, जिसमें मीटर होगा और वो उल्टा भी चलेगा और जितना आप सेल करोगे उसके बिहाफ पे आपको पैसा मिल जाएगा। बट लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कनेक्शंस बढ़ रहे हैं, क्योंकि आपको यदि मेन सप्लाई के अंदर सप्लाई को प्रोवाइड करना है या फिर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को बेचना है तो आपको सर्किट्स वगैरह की रिक्वायरमेंट होगी। तो वहाँ पे एस एफ सिक्स अपना काफ़ी ज़्यादा green house G H G emission कर रहा है, ये अपने आप में एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है दूसरी, क्योंकि सर्किट ब्रेकर को आइसोलेशन प्रोवाइड करने के लिए जब सर्किट होता है उसको जब हम दो लाइन्स को आपस में वहाँ पे सर्किट ब्रेकर हमें लगाने पड़ते हैं तो वहाँ पे जो आइसोलेशन प्रोवाइड करने के लिए हम एक गैस वहाँ पे उसके अंदर फिल करते हैं वो होती है एस एफ सिक्स। मतलब जब आप कनेक्ट करोगे आपके सोलर प्रोडक्शन को, जब बेचोगे आप किसी को, तो उसमें आपको जब कनेक्टिविटी बनानी पड़ेगी सर्किट्स की, तो वहाँ पे सर्किट जब आप कनेक्ट कर रहे होगे तो आपको सर्किट ब्रेकर्स लगाने पड़ेंगे, उस ब्रेकर्स के अंदर एस एफ सिक्स गैस को यूटिलाइज किया जाएगा। और बताया जाता है कि एस एफ सिक्स का जो ग्रीन हाउस पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मतलब एक्चुअली में, और ये काफ़ी ज़्यादा मतलब कि प्रॉब्लमेटिक है। इसका मतलब सॉल्यूशन निकालने की कोशिश की जा रही है, बट ये काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। ओके, ये काफ़ी काफ़ी प्रॉब्लम आपको क्रिएट कर रहा है एक्चुअली में। यदि मैं और SOLAR ENERGY के आगे अंदर बात करूँ तो राजस्थान का पोटेंशियल अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है SOLAR ENERGY का। बताते हैं कि सेवन गीगावाट के आसपास तो अभी राजस्थान ही मतलब कि अपना पोटेंशियल तो ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट तक वो <clears throat> प्रोडक्शन भी कर रहा है एक्चुअली में। ओके, अब इससे इंटरेस्टिंग और कुछ नई चीज़ें बता मैं बताना चाहूँ तो लाइक <clears throat> बताया जाता है कि वन गीगावाट का यदि कोई प्लांट लगाया जाता है सोलर का, तो उससे आप लगभग चार हज़ार लोगों को डायरेक्ट इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सकते हो। ये सारी जो भी आंकड़े हैं, जो भी फिगर्स हैं, जो भी पॉइंट है, आप अपने मेंस के आंसर्स में इनको मेंशन कर सकते हो। ठीक है, तो लगभग चार हज़ार लोगों को डायरेक्ट इनडायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाता है जब एक आपका सोलर प्लांट आपका लगता है तो। <clears throat> ओके, तो अभी मैंने आपको जैसा कि बता दिया एक्चुअली में कि इंडिया के अंदर जो इंस्टॉलेशन है सोलर का, वो पर्टिकुलर जो इंस्टॉलेशन है वो लगभग लगभग तीन सौ सोलर का नहीं, एंटायर इंस्टॉलेशन तीन सौ अट्ठाईस गीगावाट का है। ठीक है, अब हम एक बार ये भी देख लेते हैं काफ़ी इंटरेस्टिंगली कि पर कैपिटा कंजम्पशन कितना है। पर कैपिटा यदि कंजम्पशन की बात करें तो पर कैपिटा कंजम्पशन कितना है जो इंडिया के अंदर है, तो बताया जाता है कि पर कैपिटा कंजम्पशन में भी आपको जो देखने को मिलेगा वो बताया जाता है कि चाइना का जो पर कैपिटा कंजम्पशन है वो five five W K W H है। अमेरिका का पर कैपिटा कंजम्पशन आपका जो है वो हो जाता है आपका अराउंड बताते हैं बारह हज़ार वन फाइव फोर, इंडिया का लगभग बारह सौ के डब्ल्यू एच। तो पर कैपिटा कंजम्पशन ये कंट्रीज का है और ये अमेरिका का आप देख सकते हो, यूएसए का, ये चाइना का और ये इंडिया का। तो इससे पता चलता है कि हम जो लोग हैं पर कैपिटा कितना कम इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूट है पॉपुलेशन का, उसमें थर्टी परसेंट पॉपुलेशन हमारी जो है वो अर्बन एरिया में है एंड सेवेंटी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो रूरल एरिया के अंदर है। और ऐसा बताया जा रहा है कि दो हज़ार तीस तक जो ये कॉन्स्टिट्यूट रहेगा, ये जो पूरा पॉपुलेशन का डिवाइडेशन रहेगा, फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन आपकी अर्बन में होगी एंड फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन ही आपकी रूरल एरिया में होगी। इससे मतलब आप समझ रहे हो, जब लोग शहर में आते हैं गाँव को छोड़ के और अर्बन में जाते हैं तो हर कोई इंसान अपर हायरार्की में मूव करता है, उसकी लाइफ स्टाइल चेंज होती है। जैसे जैसे लाइफ स्टाइल चेंज होती है तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ता है। अर्बन एरियाज में आपको पता है काफ़ी ज़्यादा एसी वीसी, सर्दियों के टाइम पे हीटर, एवरीथिंग कंफर्ट के लिए जो भी चीज़ें होती है वो हर इंसान रखता है जनरली, जिससे भी फिजिबल हो पाता है। और जैसे जैसे वेल्थ क्रिएशन होगा, लोगों के पास पैसा आएगा, इकोनॉमी आगे बढ़ेगी, हम डेवलपिंग से डेवलप्ड कंट्री की ओर जाने की कोशिश करेंगे, जो कि हमारा काफ़ी लंबा फेज रहने वाला है।
तो लगातार पर कैपिटा कंजम्पशन बढ़ेगा क्योंकि लोगों की अपर हायरार्की में मूव करने पे उनका लाइफ स्टाइल लगातार चेंज होता है। तो ये तो फिक्स है कि अभी तीन सौ अट्ठासी जो गीगावाट है एनर्जी का हमारा एक्चुअली में इंस्टॉलेशन, इसको काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करने की रिक्वायरमेंट होगी। और भी रीजन है कि क्यों इन्हेंस करना पड़ेगा। क्यों? पहला पॉइंट तो ये होगा कि अपर हायरार्की में मूव करोगे आप, जैसे कि बारह अमेरिका से पता चल रहा है कि वहाँ पे पर कैपिटा कंजम्पशन जो है हमसे दस गुना है। तो इसका मतलब क्या होता है, इसे क्या समझ आ रहा है कि जब भी कोई कंट्री डेवलप्ड कंट्री के फेज में जाती है तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन बढ़ जाता है, क्योंकि लोगों को कंफर्ट चाहिए होता है, उनके पास पैसा होता है तो वो कंफर्ट कंफर्ट के लिए जाते हैं। अभी तो हमारे रूरल इंडिया के अंदर हम जाके देखेंगे फार फ्लंग एरियाज के अंदर तो काफ़ी जगह तो बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी का कंज्यूमर कंजम्पशन चल रहा है, लेकिन जिस तरह से हम मूव कर रहे हैं इन फ्यूचर तो पक्का कि इसी वजह से हम कुछ नए मतलब कि टारगेट्स के साथ आए हैं। जैसा कि आपको पता हो कि हंड्रेड गीगावाट का टारगेट आपको दिया गया था कि टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक करना है रिन्यूएबल का, ठीक है। अभी कितना अच्छा टारगेट एक है, आप देखोगे इस चीज़ को कि आपने पढ़ा भी होगा इसके बारे में कि हमारा अराउंड 500 गीगावाट का टारगेट कर दिया गया है सोलर के प्रोडक्शन का, एक्चुअली में SOLAR ENERGY के प्रोडक्शन का 2030 तक का, ठीक है, जो कि 100 था अभी 2022 के लिए, 2030 के लिए अभी कर दिया इसको कुछ 400 से इंक्रीज करके लगभग 500 कर दिया। आप इसको थोड़ा गूगल करके देख लेना, ठीक है, यदि इसमें कुछ गलत हो तो, वैसे ठीक है ये। आप ये सोच रहे हो आप 500 गीगावाट का एक्चुअल 500 गीगावाट का आप इंस्टॉलेशन करने की बात कर रहे हो SOLAR ENERGY का, अभी हमारा पूरा इंस्टॉलेशन ही 380 है, सोचो आप, और आप 2030 तक केवल इसकी इतनी बातें कर रहे हो। और बताया जाता है कि 2030 तक इंडिया का कुल इंस्टॉलेशन जो होगा लगभग लगभग बताया जाता है कि 900 से 1000 गीगावाट हमें पहुंचाना होगा एनर्जी डिमांड को फुलफिल करने के लिए, जो कि केवल 380 है। ऐसा क्यों है, इतना क्यों इन्हेंस करना पड़ेगा, क्यों बढ़ाना पड़ेगा? तो एक तो मैंने बता दिया कि हम डेवलपिंग से डेवलप्ड की तरफ जा रहे हैं, एनर्जी कंजम्पशन का जो पैटर्न है वो काफ़ी रैपिडली ग्रो होने वाला है, एनर्जी कंजम्पशन बढ़ने वाला है, क्योंकि हर कोई एसी लगवाना चाहेगा, हर कोई टीवी देखना चाहेगा, हर कोई मोबाइल चार्ज करना चाहेगा, हर कोई एक्चुअली में हीटर लगाना चाहेगा सर्दियों के टाइम में, क्योंकि हर किसी के पास पैसा बनता जाएगा धीरे धीरे जैसे आप डेवलपिंग से डेवलप्ड की तरफ जाओगे तो। बट यही रीजन नहीं है, कुछ और भी रीजन है। आपको पता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं, हर चीज़ को हम इलेक्ट्रिसिटी से चलाना चाह रहे हैं। और मैंने पहले भी आपको स्टार्टिंग बता दिया कि आज इतना हमने मतलब कि कन्वर्जन या फिर एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित करना, परिवर्तित करना, हम इतना फीजिबल हो गया है टेक्नोलॉजी की वजह से कि हम हर चीज़ को एक चीज़ से दूसरी चीज़ में कन्वर्ट कर पा रहे हैं। तो मैक्सिमम मैक्सिमम हर चीज़ को हम इलेक्ट्रिसिटी से चला पा रहे हैं। तो हमारा टारगेट भी ये कि लाइक मेट्रो चल रही हैं अभी, आने वाले टाइम में आपको सब पता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सब जगह आ जाने वाले हैं, तो इनके लिए भी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड होगी और बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में डिमांड होगी। हो सकता है कि ये भी कम पड़ जाएगा और ज़्यादा इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये आता है कि ये जो आपका इंस्टॉलेशन पूरा रहेगा हंड्रेड हंड्रेड गीगावाट का, इसमें यदि मैक्सिमम टू मैक्सिमम इंस्टॉलेशन आपका renewableenergy से हो और उसमें भी सोलर का क्योंकि पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है तो सोलर से हो तो उतना ही बेनिफिशियल होगा दूसरी चीज़ों के लिए भी, लाइक हमारे I N D C, climatechange को हमको रोकना है, क्योंकि बताया जाता है कि SOLAR ENERGY होती है फ्रेश एनर्जी होती है, कोई इसका एक्चुअली में इसमें कोई मतलब ग्रीन हाउस जीएजी वगैरह कुछ नहीं निकलते हैं जनरली, ठीक है, क्योंकि सिंपल सा हीटिंग से हमें एनर्जी मिल रही होती है। और renewableenergy सारी ऐसी होती है जो कि काफ़ी बेनिफिशियल होती है, तो उनका शेयर ज़्यादा अच्छा होगा। तो हम पेरिस क्लाइमेट डील की जो टारगेट्स है, आई एन डी सी जो हमारे होते हैं, हम जो हमें जो कार्बन न्यूट्रल बनना है वगैरह वगैरह जो हमने जितने भी प्रोमिसेस किए हैं वो सभी हम फुलफिल भी कर पाएँगे।
अभी मैं बता दूँ, आने वाले टाइम के अंदर ये जो पूरा कंसेप्ट है वो काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में रहने वाला है। हर कंपनी को टारगेट दिए जाएंगे एक्चुअली में, सॉरी, हर कंपनी को टारगेट दिए जाएंगे। ये देखा जाएगा कि कंपनी कितनी एफिशिएंट, एनर्जी एफिशिएंट है, लोगों का थॉट प्रोसेस उसकी तरफ बदल-, बन जाएगा। ग्रीन बॉन्ड्स आएंगे जहां लोग ज़्यादा रिटर्न नहीं चाह रहे होंगे, लेकिन चाह रहे होंगे कि ये पर्टिकुलर कंपनी जो होती है ग्रीन एनर्जी के अंदर, मतलब ग्रीन बॉन्ड का कंसेप्ट यही है कि ग्रीन एनर्जी के अंदर मतलब कि इंस्टॉलेशन वगैरह करे, वहां से अपने एनर्जी का कंजम्पशन करे। तो इस तरीके की चीज़ें इन फ्यूचर आने वाली है, क्योंकि अर्थ को सेव करने के लिए हमें, मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको अच्छे से कि प्री इंडस्ट्रियल एरा जो था उससे अभी जो है प्री इंडस्ट्रियल एरा जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ उससे पहले की हम बात कर रहे हैं सिक्सटीन सेवेंटी सेंचुरी से आसपास, उससे पहले तो पहले की बात तो बताया जाता है कि उस टाइम से आज जो हमारा ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो बढ़ चुका है अराउंड वन डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चुका है। ओके, और पेरिस क्लाइमेट डील जो बोलती है वो बोलती है कि आपको इसको वन पॉइंट फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर रखना है इन ट्वेंटी वन सेंचुरी। ठीक है, और यदि सीवियर कंडीशन हो जाए, आपसे ना हो पाए तो दो के अंदर तो आप रख ही लो इसको ट्वेंटी वन सेंचुरी में। तो आप देख पा रहे हो विंडो केवल कितनी सी बची हुई है, जब इतना पहले ही बढ़ चुका है तो वो पॉइंट फाइव डिग्री की विंडो बची हुई है, इसके ऊपर मैंने पहले भी बात की थी। जब इतनी कम विंडो बची हुई है तो अब आपको बहुत ही फर्म होकर डिसीजंस लेने होंगे तभी जाके, अदरवाइज टिपिंग पॉइंट आ जाएगा, चीज़ें रिवर्सिबल हो जाएंगी, वापस नहीं हो पाएंगी और ये क्लाइमेट या एटमॉस्फेयर हमारे रहने लायक नहीं रह जाएगा और हमें दिक्कत हो सकती है काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से एक्चुअली में। ओके, तो इस चीज़ को हमको थोड़ा देखना होगा। तो इस वजह से भी ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। एक चीज़ और बता दूँ मैं, पीपीएम होता है जो सी ओ टू होता है, बताते हैं कि सी ओ टू जो था ओशियन के अंदर, एसिडिफिकेशन जो ओशियन का देखा जाता है उसको इस तरीके से हम मेजर करते हैं पार्ट्स पर मिलियन के अंदर, तो वो अराउंड टू सेवेंटी फाइव हुआ करता था प्री इंडस्ट्रियल एरा, एरा में सी ओ टू पीपीएम, मतलब जो एसिडिटी वाटर की हुआ करती थी। क्योंकि यहाँ से हमारा जो सी ओ टू निकलता है काफ़ी हद तक, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमारा लैंड मास तो है नहीं, वाटर है, तो वो सी ओ टू जाके सरफेस के ऊपर से जाता है तो वो वहाँ पे कैप्चर कर लिया जाता है, वो H two C O three में जिसमें भी कन्वर्ट हो जाता है और उससे मतलब कि एसिडिटी बढ़ जाती है वाटर की, ओशियनिक वाटर की, तो वो इस, वो ओशियनिक वाटर की एक्चुअल में तो वो जो two seventy five C O two P P M हुआ करता था एक्चुअल में इन नाइनटीन प्री इंडस्ट्रियल एरा में भी वो फोर हंड्रेड को क्रॉस कर चुका है। ये भी अपने आप में घातक है एक्चुअली में, क्योंकि यदि एक लेवल से ज़्यादा चला जाता है तो फिर जो बायोडाइवर्सिटी है एक्चुअली में, जो भी ओशियन की ओशियनिक डाइवर्सिटी जो है वो इम्पैक्ट हो सकती है। तो इस वजह से ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इशू है, इसको भी रिजॉल्व किए जाने की एक्चुअली में रिक्वायरमेंट है। ओके, तो ये हमने देखा अभी एक्चुअली में, और क्या हम इसके अंदर देख सकते हैं पर्टिकुलरली वो देखना होगा हमें। ठीक है, तो एस एफ सिक्स का मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता दिया कि सर्किट ब्रेकर के अंदर ये गैस भरी जाती है। ठीक है, अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम हमारे साथ क्या है कि सोलर के साथ यदि हम और कुछ देखना चाहें तो एक प्रॉब्लम हमारे साथ ये भी आती है सोलर के अंदर कि हमको बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करना पड़ता है सोलर पैनल वगैरह को, क्योंकि हमारे यहाँ पर इतना सेमीकंडक्टर वगैरह की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो इतना मतलब हमको बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करना पड़ता है। उसके बाद हमको फिर एक्चुअल में इसके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब कि फंड वगैरह काफ़ी ज़्यादा हमको डिपेंड होना पड़ता है दूसरी कंट्रीज़ के ऊपर, तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम का एक इशू रहता है लगातार। ठीक है, अभी गवर्नमेंट काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स के साथ आ रही है, इंसेंटिव्स के साथ आ रही है। अभी लाइक सेमी कंडक्टर कंडक्टर इंडस्ट्री के अंदर सेवेंटी फाइव थाउजेंड, हालांकि वो चिप्स के फॉर्मेशन के लिए है, तो उसके अंदर भी अभी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट और प्रमोशन करने की बात की जा रही है। ठीक है, अभी जो है हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए काफ़ी आगे आ रहे हैं, बहुत एक FAME one and FAME two scheme लेके आ रहे हैं। ठीक है, FAME one FAME two schemes लेके आ रहे हैं, और ये जब सब कुछ आएगा तो इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन तो बढ़ने वाला है ही।
जो एनर्जी होती है, अब देखो हम हर तरीके की एनर्जी को देख लेते हैं। लाइक हम, हमें पता है कि हम फॉसिल फ्यूल्स बहुत यूज में लेते हैं, तो फॉसिल फ्यूल्स में जितना भी कोयला वगैरह है सब चीज़ें। अभी नए सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है थोड़ा उसकी भी हम बात कर लेते हैं जो अभी लाइमलाइट के अंदर है। लाइक हाइड्रोजन एनर्जी काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर है, इसके ऊपर भी हम एक लेक्चर बनाएंगे जो न्यू फॉर्म्स ऑफ एनर्जी है। हाइड्रोजन एनर्जी का काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर है। एक शेल गैस जो होती है, ठीक है, ये सब एनर्जी यहाँ है तो इनको एक दूसरे, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदल के एक्चुअली में आप यूज में ले सकते हो। तो इलेक्ट्रिसिटी बोल दो आप, ऑयल बोल दो आप, जो भी चीज़ें हैं सब एनर्जी का ही एक माध्यम है। तो ये हाइड्रोजन एनर्जी काफ़ी न्यूज़ के अंदर है। शेल गैस जो है वो काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर अभी है। शेल गैस जो होती है अमेरिका वगैरह काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन करता है शेल गैस का, हमारे यहाँ पे ज़्यादा इसकी पॉसिबिलिटी संभावना नहीं है, लेकिन बताते हैं कि हाइड्रोजन एनर्जी में इंडिया काफ़ी अच्छा गेम प्ले कर सकता है। उसके पीछे रीजन है क्योंकि हाइड्रोजन एनर्जी का भी टाइप होता है, like green hydrogen, blue hydrogen. <clears throat> तो इसमें ग्रीन हाइड्रोजन जो होती है, यदि आप रिन्यूएबल हाइड्रोजन एनर्जी से मतलब क्या है, एक्चुअली में हाइड्रोजन एनर्जी का मतलब, मतलब है कि आप वाटर मॉलिक्यूल को किसी तरह से ब्रेक करके और एनर्जी के साथ और फिर सबसे हाइड्रोजन बाहर निकाल लेंगे आप उसमें से और उसको यूटिलाइज करेंगे एज एनर्जी सोर्स। तो बता दें कि इसका भी काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है और हम काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं, आर एन डी भी कर रहे हैं, और हम चाहते हैं कि इस वाले पर्टिकुलर फील्ड को हम अच्छे से ग्रैब कर पाएँ, अच्छे से इसको हम यूटिलाइज कर पाएँ, क्योंकि हमारे अंदर पोटेंशियल वो है कि हम ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन कर सकते हैं और वर्ल्ड लेवल पे अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और इसमें वर्ल्ड लेवल पे आगे निकल के आ सकते हैं और उसे काफ़ी ज़्यादा पैसा भी कमा सकते हैं। क्यों कि ये भी एक तरीके की, यदि ग्रीन एनर्जी, ग्रीन हाइड्रोजन की बात करें तो ये भी एक रिन्यूएबल, रिन्यूएबल एनर्जी तो नहीं, बट ये काफ़ी ज़्यादा ऐसी एनर्जी होगी जो कि एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचा रही होगी। हम ग्रीन एनर्जी हाइड्रोजन का मतलब है कि रिन्यूएबल एनर्जी, एक ऐसी रिन्यूएबल एनर्जी लाइक सोलर वोलर जैसी भी रिन्यूएबल एनर्जी है, उसके बिहाफ पे हम यदि हाइड्रोजन का प्रोडक्शन करेंगे, हाइड्रोजन का प्रोडक्शन करेंगे हाइड्रोजन एनर्जी के अंदर, तो वो ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी माना जाएगा। शेल गैस जो होती है वो क्या होती है, इसके बारे में मैं आपको मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। शेल गैस जो होती है एक्चुअली में चट्टानों के अंदर जो पाई जाती है गैस, उसे शेल गैस बोलते हैं। उसका भी काफ़ी पोटेंशियल होता है, अमेरिका वगैरह में इसका पोटेंशियल काफ़ी है। इसमें किया क्या जाता है, इसकी वजह से हमारे यहाँ से राजस्थान से एक्चुअली में इंडिया में गंवार करके एक गंवार जो होता है, ये एक गम होता है, गंवार गम बोलते हैं इसको, ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट होने लगा है। क्योंकि होता क्या है कि हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग की जाती है, हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग की जाती है, हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग। हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग क्या होती है कि जनरली क्या होता है, जो वाटर होती है इसकी विस्कोसिटी डाउन होती है, इसकी विस्कोसिटी, इसकी थिकनेस ज़्यादा नहीं होने की वजह से जनरली जब शेल गैस को निकाला जाता है तो क्या किया जाता है कि पंप किया जाता है वाटर बहुत ही हाई स्पीड के साथ। जब वाटर अंदर जाता है तो वाटर उस जगह को फिल करता है, गैस वहाँ से ऊपर आती है, उस गैस को हम बाहर निकालते हैं, फिर उसको यूज में ले लेते हैं हम। लेकिन जनरली क्या होता है कि वाटर की विस्कोसिटी कम होने की वजह से, उसकी डेंसिटी कम होने की वजह से उसका जो प्रेशर क्रिएट होता है उसके द्वारा उसको एकदम तेजी से फेंकने पर वो प्रेशर कम होता है, डाउन होता है। तो उसमें गंवार गम मिला के उसकी डेंसिटी को बढ़ा दिया जाता है, उसकी विस्कोसिटी को बढ़ा दिया जाता है, फिर तेजी से हाई प्रेशर के साथ उसको थ्रो किया जाता है तो गैस तेजी से बाहर निकल के आने लगती है। तो ये गंवार गम का कंसेप्ट है। हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूटिलाइज किया जाता है, चट्टानों को तोड़ने के लिए भी यूटिलाइज किया जाता है। एक्चुअली इतना हाई प्रेशर होता है उसका कि चट्टानों को तोड़ के अंदर तक चला जाता है, हाई प्रेशर के साथ जाके और फिर एनर्जी शेल गैस को बाहर निकाल देता है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट है चीज़ें। यदि हम अपना एक्चुअली में यदि हम इंडिया का यदि एक्चुअली में हम इंडिया का इस चीज़ को देखने की कोशिश करें कि, कि इंडिया के अंदर क्या अवेलेबल, क्या रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी, किस एनर्जी में हम काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, कितने हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज है यदि हम एनर्जी की बात करते हैं तो। तो यदि इस चीज़ की हम बात करें तो देखो एक सिंपल सी चीज़ है, कि नेचुरल रिसोर्सेज की बात की जाए तो इंडिया इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है नेचुरल रिसोर्सेज के अंदर, हमारे पास बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है, ठीक है। लाइक अमेरिका और चाइना जितने नेचुरल रिसोर्सेज रखते हैं उतने नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास नहीं है। यूएसए इंडिया के अंदर हम नेचुरल लाइक यदि ऑयल की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा ऑयल का प्रोडक्शन हमारे यहाँ पे नहीं है, ठीक है। शेल गैस की बात की तो उसकी अवेलेबिलिटी हमारे यहाँ पे नहीं है बहुत ज़्यादा। हम हाँ कि हमारे पास काफ़ी बड़ा एक सी का एक्सेस है, तो जो हमारे यहाँ पे एयर एनर्जी जो होती है जिसे पवन ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है, वो काफ़ी उसकी फिजिबिलिटी काफ़ी ठीक ठाक सी हो जाती है। तो हम ऑफ सोलर विंड प्लांट्स वगैरह, on shore wind plants, off shore wind plants, off shore क्या होता है, ऑन शोर क्या होता है, इसकी हम बात कर लेते हैं। ऑन शोर तो इसमें यही है कि जो विंड प्लांट्स होते हैं, यदि हम यहाँ पे जाके लगा दें इनको अंदर जाके ओशन के अंदर, तो इसको ऑफशोर बोलेंगे। यदि यहाँ पे किनारों पे लगा देंगे तो इसको ऑनशोर बोल देंगे हम ना। तो इससे भी काफ़ी ज़्यादा हमारा पोटेंशियल है, क्योंकि काफ़ी हिली टेरेन वगैरह भी हमारे पास है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमारे पास सी एक्सेस भी है, तो एनर्जी के इस वाली एनर्जी के काफ़ी हमारे यहाँ पे पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है, काफ़ी बड़ा कोस्ट लाइन होने की वजह से और काफ़ी। एंड यदि हम सारी एनर्जीज की बात कर लेते हैं कि कितना पोटेंशियल है हमारे अंदर, तो एक्चुअली में SOLAR ENERGY का पोटेंशियल सबसे हाई निकल के आता है इन सब के अंदर, क्योंकि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा लैंड अवेलेबल है और राजस्थान जैसी कंट्री की बात की जाए तो वेस्टर्न राजस्थान वगैरह में काफ़ी हाई तो इंटेंसिटी है आपकी लाइट की, और काफ़ी ज़्यादा आपका रेगिस्तान वगैरह तो लैंड भी काफ़ी अवेलेबल है, तो काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल इसका हमारे पास हो जाता है। अदरवाइज यदि हम पेट्रोल की बात करें तो पेट्रोल का प्रोडक्शन हमारे यहाँ पे नहीं है। एक्चुअली में हम पेट्रोल के सबसे बड़े इंपोर्टर है। सबसे ज़्यादा यदि कभी कोई बोले कि आपका मैक्सिमम इंपोर्ट क्या है, तो इंडिया का हमें पेट्रोल का सबसे ज़्यादा मैक्सिमम इंपोर्ट है और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का ही हम एक्सपोर्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे रिफाइन करते हैं इसको बेसिकली, ठीक है, और रिफाइन करके हम एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन हमारा इंडिजीनियस खुद का बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास पेट्रोल के नहीं है, तो पेट्रोल के अंदर हम डेफिशिएंट ही आप मान के चलेंगे। और एक्चुअली में इसके बाद हाँ, एयर एनर्जी वगैरह जो पवन ऊर्जा है उसके अंदर ठीक ठाक हमारी कंडीशन है। SOLAR ENERGY में हमारे काफ़ी पोटेंशियल है। उसके अलावा यदि बात करते हैं हम लाइक शेल गैस वगैरह की और या फिर थर्मल एनर्जी की, ठीक है, geothermal energy, shale gas, shale gas की, इन सब चीज़ों की, या हाइड्रो एनर्जी की बात करें, हाइड्रो एनर्जी का भी हमारा ठीक ठाक पोटेंशियल है, ठीक है। लेकिन जैसे कुछ जो नई फॉर्म्स है लाइक शेल एनर्जी वगैरह, इनके अंदर बहुत ज़्यादा परमानेंट हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी जिसके अंदर नहीं है, तो हमें इसके ऊपर SOLAR ENERGY के ऊपर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दूसरी कंट्रीज के अंदर फिर ये अवेलेबल नहीं है, सोलर का इतना पोटेंशियल नहीं है, क्योंकि हम ट्रॉपिकल रेंज के अंदर आते हैं तो हमारा सोलर का पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है। तो यदि हम कुछ चीज़ों को यूज में लेकर लाइक SOLAR ENERGY को और आपकी जो पवन ऊर्जा होती है उसको एयर एनर्जी, अभी मेरे को इसीलिए बड़ी याद नहीं आ पा रहा है, इसको बोलते हैं एयर एनर्जी जो भी है, ठीक है। उसके बाद ये वाली, फिर उसके बाद हाइड्रो वाइड्रो तो चलो ठीक है, इनको अच्छे से यूटिलाइज करते हुए हम, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा अपने आप को आगे लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये renewableenergy के पार्ट है और ये काफ़ी ज़्यादा मतलब कि इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अभी हम थोड़ा सा थर्मल एनर्जी की बात कर लेते हैं एक्चुअली में। तो जब हम थर्मल एनर्जी की बात कर रहे हैं तो थर्मल एनर्जी का मतलब क्या है कि वही है सिंपल। एटॉमिक एनर्जी की भी हम बात कर लेते हैं तो उसका वो भी एक तरीके की काफ़ी बार मतलब कि उसमें भी किस तरीके का जनरेशन नहीं होता है एक्चुअल में जी एच जी वगैरह का, तो वो भी अच्छी बताई जाती है, लेकिन उसका भी कुछ लिमिटेशन हैं, हम बहुत ज़्यादा ब्रॉड लेवल पर उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं, अभी नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हाँ आगे थोड़ा बढ़ाने बढ़ाने के लिए हम सोच रहे हैं। मैक्सिमम जो हमारा प्रोडक्शन हो रहा है वो थर्मल एनर्जी से ही हो रहा है, ठीक है, कोल के थ्रू हमारा प्रोडक्शन हो रहा है। और यहाँ पे फॉसिल जो होता है और यहाँ पे जो इनका इमिशन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो इसको हमको तो ये तो नो डाउट कि धीरे धीरे कम करना होगा, ठीक है। अभी अभी हमने स्टार्टिंग भी कर दी है धीरे धीरे, लेकिन अभी हम एक्चुअली में इसको नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास इतनी हाई टेक्नोलॉजी नहीं है और अभी हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, हम डेवलप्ड कंट्री नहीं है, तो इस वजह से हमको यहाँ पे इससे अपने आप को थोड़ा लिमिटेड वे में लिखते लिखते हुए चलना होगा। और फिर धीरे धीरे ये तो सब बदलना होगा क्योंकि ये demand of the need of the hour है, तो ये सब तो करना होगा। तो ये सब कुछ आज के लेक्चर में था जिसमें हमने SOLAR ENERGY के बारे में हॉलिस्टिकली बात की, जितनी भी SOLAR ENERGY के पहलू थे वो हमने कवर किए हैं। और थोड़ा सा मैं इसमें बता दूं कि नेट मीटरिंग का जो कंसेप्ट होता है उसके अंदर यही है। फिर से मैं बता दूं कि आप सोलर फार्मिंग करते हैं, सोलर फार्मिंग में काफ़ी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि आप सोलर फार्मिंग को एक बड़े लेवल पे करें, फिर आप सोलर ट्री लगा दें तो आप, आप, आप एग्रीकल्चर भी कर सकते हैं। आप यदि पाइप लगा के सोलर पैनल लगाते हैं तो एग्रीकल्चर भी कर सकते हैं, आप सिंपल ऑफ द टाइम आप एनर्जी प्रोडक्शन भी कर सकते हैं। फिर गवर्नमेंट उसको परचेज करने के लिए भी तैयार है, काफ़ी ज़्यादा इंसेंटिव्स भी दे रही है गवर्नमेंट इन सब चीज़ों के लिए। तो ये सब चीज़ें चल रही हैं काफ़ी ज़्यादा इंडिया के अंदर, और SOLAR ENERGY का फ्यूचर काफ़ी ब्राइट इंडिया के अंदर नजर आता है। बट थोड़ी सी रिक्वायरमेंट है हमें वो, क्योंकि हमारे पास हमें बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास सोलर पैनल्स वगैरह की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो उसको हम थोड़ा इंश्योर कर पाएँ किसी भी तरीके से तो वो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये सब कुछ SOLAR ENERGY के बारे में था। इसी तरीके के इंटरेस्टिंग लेक्चर्स के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। Thank you.